Welcome back to my YouTube channel world literature. हम लोग history of english literature को डिस्कस कर रहे हैं। इसके हमने प्रीवियस टू लेक्चर्स जो हैं वो डिस्कस कर लिए हैं। हम जो भी एज पढ़ेंगे, जैसे एलिजाबेथन एज है, जैकोबियन एज है, या फिर हम हमने चौसर एज चौसर की एज पढ़ी, उससे पहले एंग्लो एंग्लो सैक्सन पीरियड पढ़ा, फिर एंग्लो नॉर्मन पीरियड पढ़ा, तो ये सारी history में शामिल हैं। और आज भी हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं वो history में ही शामिल है english literature की। हमने पहले एंग्लो सैक्सन पीरियड देखा जो 449 टू 1066 तक चलता है। उसके बाद हमने देखा एंग्लो नॉर्मन पीरियड जो कि चलता है 1066 से ऑनवर्ड, और उसके बाद चौसर की एज आ जाती है फोर्टीन सेंचुरी में। फिर उसके बाद आज हम देखने वाले हैं चौसर की एज के बाद क्या होता है। war of roses होती है 1455 से 86 तक इंग्लैंड के अंदर, ब्रिटेन में। उसके बाद जब war of roses होती है, जो इस कैक्सटन जो कि चौसर के एज के बाद आए थे, इन्होंने प्रेस प्रिंटिंग जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई 1476 के अंदर, और बैटल ऑफ बॉसवर्थ जो है वो इंग्लैंड के अंदर 1485 में होती है। उसके बाद किंग हेनरी सेवन्थ का एरा शुरू हो जाता है 1485 से 1509 तक, और किंग हेनरी एट्थ का उसके बाद एरा शुरू होता है 1509 से 47 तक। और किंग हेनरी एट्थ के जो इरा है इसके अंदर इम्पोर्टेंट जो राइटर हैं वो हैं सर थॉमस मोर। उनका जो वर्क है यूटोपिया, इन्होंने ये लैटिन के अंदर अपना वर्क लिखा था और इसकी जो ट्रांसलेशन है वो english लैंग्वेज में हुई थी। उसके बाद मिडिल एजेस और जो मेडिवल थिएटर है वो भी स्टार्ट हो जाता है ब्रिटेन के अंदर, और मिस्ट्री प्लेज, मोरालिटी प्लेज और एक और प्लेज की फॉर्म ममर्स जो हैं वो लिखे जा रहे होते हैं। अब जो मिस्ट्री प्लेज हैं इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट थ्री जो हैं वो मिस्ट्री प्लेज कलेक्टिवली इंपॉर्टेंट है, उनका नाम है ऑर्डिनेलिया, और यॉर्क साइकिल मिस्ट्री जो है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है उस वक्त लिखी जा रही थी। और एवरी मैन जो है ये एक जो प्ले है वो फिफ्टीन सेंचुरी में पब्लिश हुआ था, ये लिखा गया था। ममर्स प्ले ये भी एक इनके राइटिंग एक टाइप है, इसके अंदर डांस किया जाता है और फेस के ऊपर मास्क वगैरह ले जाते हैं और स्ट्रीट्स में जो है ना वो प्ले किया जाता है ये। और नेक्स्ट जो है प्लेज की फॉर्म्स इंट्रोड्यूस हुई थी इंटरलूड्स, ये एलिजाबेथन टाइम में भी रही ये जो इंटरलूड्स वाली है ये, क्योंकि ये ग्रेट हाउसेज और जो कोर्ट्स वगैरह होते थे वहाँ पर जो प्लेज परफॉर्म किए जाते थे उनको इंटरलूड्स कहा जाता था। और जो इसके इसको जो इंटरलूड लिखने वाले इंपॉर्टेंट राइटर हैं उनमें जो शामिल हैं वो हैं जॉन आईवुड, इन्होंने ये जो इंटरलूड्स प्लेज हैं ये लिखे थे। उसके बाद जो हेनरी एट्थ है ये भी हेनरी सेवन्थ की तरह जो है वो चर्च को कंट्रोल करना चाहते थे, लेकिन जो जॉन हैवुड है इन्होंने इसको, इसके अगेंस्ट थे, यानी कि सर थॉमस जो मोर हैं वो अगेंस्ट थे हेनरी एट्थ के कि चर्च को कंट्रोल नहीं करना चाहिए, और इसी वजह से जो सर थॉमस मोर है उनकी जो डेथ भी हो गई थी बाद में, आई थिंक उनका मर्डर हो गया था क्योंकि वो अगेंस्ट थे हेनरी एट्थ के। उसके बाद क्या जो हेनरी एट्थ के बाद एडवर्ड और मैरी का मोनार्च यहाँ पे आ जाता है ब्रिटेन के अंदर। और उसके बाद टोटल्स मिसेलेनी, ये जो है ना ये बुक है, ये पोएम है, ये एक कलेक्शन है, इसमें काफ़ी सारे राइटर्स की जो है ना वो पोएम्स शामिल हैं। तो ये 1557 के अंदर जो है ना ये पब्लिश होता है, जो कि है टोटल्स मिसेलेनी। उसके बाद क्वीन elizabeth जो फर्स्ट है उनका 1558 के अंदर जो है वो इरा स्टार्ट हो जाता है यहाँ ब्रिटेन में। उसके बाद english जो english renaissance है वो है 1500 टू 1660। ये तो हेनरी एट्थ के टाइम से ही शुरू हो चुका था जो Renaissance है, लेकिन इसकी डेवलपमेंट फर्दर होते होते फिर 1500 से 1660 तक जो इसका Renaissance जो है ब्रिटेन के अंदर चलता है। और इसकी जो डेवलपमेंट है literature की वो काफ़ी ज़्यादा कैक्सटन, जो विलियम कैक्सटन है जिन्होंने प्रेस प्रिंटिंग इंट्रोड्यूस करवाई थी, उनकी वजह से हुई थी। क्योंकि जब बहुत सारा जो literature है वो प्रिंट की फॉर्म में आना शुरू हुआ तो literature के अंदर बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट स्टार्ट हुई, ट्रांसलेशन भी बहुत ज़्यादा उस टाइम हो रही थी, तो literature बहुत ज़्यादा डेवलप्ड हो रहा था। Mystery plays, morality plays, mummers, interludes, different किस्म के जो प्लेज हैं ये भी लिखे जा रहे थे उस टाइम पे। जो एक्चुअली जो Renaissance है ये इटली से स्टार्ट होता है और यहाँ इंग्लैंड में कैसे आता है, जो थॉमस वाइट हैं और जो अर्ल ऑफ सरे हैं, ये दो राइटर्स हैं, ये इंटेलेक्चुअल्स हैं इंग्लैंड के अंदर। ये दोनों जो इंटेलेक्चुअल्स हैं ये इटली से आए थे, वहाँ से ये काफ़ी जो है वो चीज़ें लर्न करके आते हैं, यानी कि literature लर्न करके आते हैं। और यहाँ पर जब ये इंग्लैंड में आते हैं तो यहाँ पर आके ये दो मेजर चीज़ें देते हैं इंग्लैंड को literature के हवाले से। थॉमस वाइट जो है इन्होंने ब्लैंक वर्स दी थी, इन्होंने ब्लैंक वर्स इंट्रोड्यूस करवाई थी, यानी कि पोइट्री के अंदर ब्लैंक वर्स कैसे यूज़ करके लिखते हैं। और जो अर्ल ऑफ सरे हैं इन्होंने सोनेट इंट्रोड्यूस करवाई थी। तो जो ये, ये इनकी जो थॉमस वाइट की ब्लैंक वर्स है और अर्ल ऑफ सरे की जो सोनेट है, इन दोनों ने काफ़ी ज़्यादा हेल्प की थी इनके वर्क्स ने मार्लो, शेक्सपियर और जो आगे आने वाले जो राइटर्स थे उनके लिए। फिर उन्होंने इनको फॉलो करके सोनेट और ब्लैंक वर्स का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया अपने वर्क्स के अंदर। उसके बाद ये जो सारा जो काम हो रहा था उस वक्त जो कि ट्रांसलेशंस हो रही थी, ये सारी जो थी ये जर्मन और जो ग्रीक्स और जो रोमन्स के जो वर्क्स थे उनकी ट्रांसलेशन से ही हो रही थी ना। उस वक्त तो रोमन्स और ग्रीक्स की ही लैंग्वेज ज़्यादा चल रही थी, तो इस वजह से उनकी ट्रांसलेशन से ही ज़्यादा जो वर्क है वो हो रहा था। और जो english literature की history में सबसे पहले जो कॉमेडी है वो है राल्फ रोएस्टर डोएस्टर। ये सब सबसे पहले जो है ये कॉमेडी है इसको हम लोग किसी और लेक्चर में डिटेल से डिस्कस करेंगे कि जो इस कॉमेडी में है क्या राल्फ रोस्टर जेस्टर में। और जो english literature की history में सबसे पहली जो ट्रेजेडी है वो गॉर्बोडक है। इसको भी हम लोग अलहदा से डिस्कस करेंगे कि इस ट्रेजेडी के अंदर है क्या। तो ये दोनों जो है ये इंपॉर्टेंट वर्क्स थे। ये था हमारा ओवरऑल लेक्चर english history का। हमने एंग्लो सैक्सन पीरियड देख लिया, हमने एंग्लो नॉर्मन पीरियड देख लिया, हमने चौसर के एज देख ली, हमने उसके बाद war of roses देखी, हमने उसके बाद जो है वो आ, हमने elizabeth क्वीन elizabeth फर्स्ट का टाइम देख लिया, हमने किंग्स का टाइम देख, किंग्स कैसे हेनरी सेवन, हेनरी एट्स किस तरह से आए, उनका टाइम देख लिया। सो, अगर आपने history को याद करना है तो आप उनके नोट्स बनाएं और इनके आप उनको नोट डाउन कर लें, तभी आपको history याद रहेगी। ऑब्वियसली history को रट्टा लगा के याद नहीं किया जा सकता। तो उनके की पॉइंट जस्ट एमसीक्यूज़ के तौर पर इनके कौन से ईरा के अंदर कौन से राइटर्स हैं, वो literature में क्या डेवलपमेंट हो रही थी उस टाइम पे, तो इस तरह से आप जो चीज़ों को ज़्यादा आसानी से लर्न कर सकते हैं। आई होप का आपको आज की जो वीडियो है वो अच्छे से समझ आ गई होगी। Thanks for watching my video. Channel को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दीजिएगा।